Study I Q I S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों जैसा कि आप सबको पता है, हर साल Republic Day पर जो chief guest हैं उनको इनवाइट किया जाता है। अलग-अलग देश के जो हेड हैं, राष्ट्रपति हैं, प्राइम मिनिस्टर हैं, वो भारत आते हैं और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मौका होता है किसी भी देश के साथ क्लोज रिलेशन बढ़ाने के लिए। देखिए 2023 का जो Republic Day है उसके लिए भारत ने इन्विटेशन भेजा है इजिप्ट के राष्ट्रपति abdel fattah el-sisi को। अब देखो यहां पर क्योंकि नाम जो है वो रिवील हो गया है, जाहिर सी बात है इजिप्ट ने इसका इनविटेशन एक्सेप्ट किया होगा, तभी ये जो नाम है वो मीडिया में रिवील किया गया है। यहां पर आप देख सकते हो, यहां पर जो पूरा रीजन है, इस पूरे रीजन को कहा जाता है वाना। वाना मतलब हो गया West Asia and North Africa. तो ये जो वाना रीजन है ये भारत के लिए काफी इंपॉर्टेंट है कई सारे पर्सपेक्टिव से, जो कि मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। लेकिन यहां पर आप देख सकते हैं इजिप्ट, रिसेंटली आपको याद होगा कॉप 27, कॉप 27 की जो समिट है वो भी इजिप्ट के जो शहर है जिसका नाम है शर्म अल शेख। और ये जो शर्म अल शेख है बेसिकली जो सिनाई पेनिनसुला यहां पर आपको देखने को मिल रहा है, इसमें एकदम सदर्न साइड में देखने को मिलेगा रेड सी के पास। तो ये जो इजिप्ट है दोस्तों यहां पर एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है भारत के डिफेंस पर्सपेक्टिव से, जो तेजस है उसकी सेल को लेकर। तो काफी कुछ जानेंगे यहां पर डिटेल से, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उसके पहले ध्यान रखिएगा, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं आपके पास अच्छा मौका है study iq के साथ जुड़ने का, क्योंकि ये जो पूरा कोर्स है आप इसको सबसे कम दाम पर ले सकते हैं बाय ज्वाइनिंग our course हमारे वेबसाइट और ऐप पर। और कोड इस्तेमाल करना मत भूलिएगा अंकित लाइव, ताकि यहां पर आपको मैक्सिमम डिस्काउंट हो। इसके अलावा अगर आप NCERT का कोर्स लॉन्च देखना चाहते हैं तो हमेशा की तरह इस बार भी काफी अफोर्डेबल रेट्स पर NCERT का भी कोर्स लॉन्च किया गया है। ये फिफ्थ ऑफ दिसंबर से स्टार्ट हो रहा है, लेकिन इसमें काफी लिमिटेड सीट्स हैं क्योंकि ये पूरा लाइव कोर्स है। इसको भी आप यूज कर सकते हैं अगेन यहां पर कोड अंकित लाइव, ताकि मैक्सिमम डिस्काउंट मिले। इसके अलावा और अगर आपको एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना है तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली यहां पर हो क्या रहा है। देखिए जैसा कि मैंने आपको बताया, भारत ने इन्विटेशन भेजा इजिप्ट के राष्ट्रपति abdel fattah el-sisi को for the chief guest for Republic Day in 2023। और ये साफ-साफ रिफ्लेक्ट कर रहा है कि भारत का जो एंगेजमेंट है अरब वर्ल्ड के साथ, पिछले कुछ वर्षों में अगर आप देखोगे, चाहे सऊदी अरब हो गया, यूएई हो गया, जिस प्रकार की क्लोज रिलेशनशिप बढ़ी है मिडिल ईस्ट के अंदर, अरब वर्ल्ड के अंदर, ये काफी कुछ यहां पर दिखाता है कि हाई प्रोफाइल डिप्लोमेटिक जो एंगेजमेंट्स है वो यहां पर भारत करना चाह रहा है। और खासकर इस साल तो आपको पता होगा जी ट्वेंटी की समिट जो है इसका प्रेसिडेंट बन गया है भारत, प्रेसिडेंटशिप मिल गई है और इसको अगले साल भारत ही होस्ट करने वाला है। तो पूरे दुनिया के साथ यहां पर भारत का जो डिप्लोमेटिक एंगेजमेंट है वो बढ़ने वाला है और कहीं ना कहीं उसको ध्यान में रखते हुए इजिप्ट जो है एक काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। मैं आपको बताऊंगा क्यों, लेकिन यहां पर आप देख सकते हो फॉर्मल इनविटेशन जो है वो दिया गया था हमारे external affairs minister S Jaishankar साहब के द्वारा जब वो सिक्सटीन्थ ऑफ अक्टूबर को इजिप्ट गए थे। और आप देख सकते हो यहाँ पर abdel fattah el-sisi के साथ मुलाकात हुई थी। और बेसिकली यहाँ पर जो एस जयशंकर साहब हैं उन्होंने एक ट्वीट भी किया था। उन्होंने अपने ट्वीट में यह लिखा कि मैंने प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी का जो वार्म ग्रीटिंग्स है वो कन्वे किया है अल सीसी को, और साथ ही साथ मैंने एक पर्सनल मैसेज भी दिया है इजिप्ट के राष्ट्रपति को। तो कहीं ना कहीं वो जो पर्सनल मैसेज था वो आज के डेट में आप समझ सकते हो ये इनविटेशन की शायद हम बात कर रहे थे, और फाइनली ये इनविटेशन उसी समय दिया गया था और इसको कहीं ना कहीं एक्सेप्ट कर लिया गया है। अब इसमें इंपॉर्टेंट चीज ये है दोस्तों, क्योंकि अगर आप देखोगे आजादी के बाद से हर साल हम क्योंकि अलग-अलग जो chief guest हैं उनको इन्वाइट करते हैं अलग-अलग देशों से, तो यहां पर इनफैक्ट हमने पाकिस्तान से दो बार इन्विटेशन लिया हुआ है, मतलब कि पाकिस्तान के हेड आ चुके हैं भारत के अंदर, अफगानिस्तान हो गया, भूटान हो गया, हर जगह से आपको देखने को मिलेगा। यहां पर वेस्ट एशिया और सहारन अफ्रीका में भी अगर आप देखोगे तो Saudi Arab, Iran, Algeria, United Arab Emirates यहां से आ रखे हैं। लेकिन अभी तक इजिप्ट से कोई भी लीडर भारत के Republic Day पर एज अ chief guest नहीं आया है। तो जो अल सीसी हैं वो पहले इजिप्ट के लीडर होंगे जो Republic Day सेलिब्रेशन में शामिल होने वाले हैं। ऑल्दो दोनों कंट्रीज अगर आप देखोगे तो पहले मतलब जवाहरलाल नेहरू जी के समय काफ़ी क्लोज रिलेशन था, आ, क्योंकि उस समय आपको याद होगा नॉन अलाइंड मूवमेंट की काफ़ी चर्चा चलती थी, 1961 में इसको बनाया गया था। तो भारत और इजिप्ट थोड़े से क्लोज रिलेशनशिप में थे उस समय, लेकिन कहीं ना कहीं अभी पिछले 20 वर्षों से अगर आप देखोगे तो वो जो एंगेजमेंट है इजिप्ट के साथ वो काफ़ी हद तक कम हो गया था। अब उसको कहीं ना कहीं रिवाइव करने की बात कही गई है। इसके साथ साथ एक और इंपॉर्टेंट चीज याद रखिएगा, जैसा मैंने आपको बताया था 2023 में जो प्रेसिडेंटशिप है जी ट्वेंटी समिट का वो भारत के पास है। तो यहां पर क्या होता है कि जिसके पास भी ये प्रेसिडेंटशिप होता है वो कुछ गेस्ट कंट्रीज को इनवाइट कर सकता है। तो भारत ने 9 गेस्ट कंट्रीज को इनवाइट किया है जिसमें इजिप्ट भी शामिल है। तो इससे भी आपको पता चलेगा कि कहीं ना कहीं भारत जो है वो इजिप्ट के साथ और बेहतर रिलेशंस चाहता है। और जो इनविटेशन है एक प्रकार से आप कह सकते हैं एक, एक ऑनर रिजर्व करता है किसी भी देश के लिए, एक साफ साफ दिखाता है कि हमारा जो देश है जिसको हमने इनविटेशन भेजा है वो कहीं ना कहीं क्लोज पार्टनर्स हैं भारत के साथ। और वैसे मैं आपको बता दूं 2021 और 2022 में कोई भी chief guest नहीं आया था क्योंकि कोविड डिसरप्शन चल रहा था, उन सारी चीजों को देखते हुए हमने chief guest इनवाइट नहीं किया था। लेकिन जो ब्राजील के प्रेसिडेंट हैं लास्ट टाइम 2020 के सेलिब्रेशन में शामिल हुए थे। ऑल्दो ब्राजील के प्रेसिडेंट अभी जो जैर बोल्सोनारो हैं वो पद से हटने वाले हैं क्योंकि वो इलेक्शन हार चुके हैं। अब क्वेश्चन ये है कि आखिरकार इजिप्ट को ही हमने यहां पर क्यों बुलाया, ठीक है। अब कई बार यहां पर सुनने को तो मिल रहा है कि ये हो रहा है, लेकिन क्या कारण क्या है इसका? देखो कई सारे फैक्टर्स हैं। यहां पर तलमीज अहमद जो है, जो कि भारत के एम्बेसडर रह चुके हैं, उन्होंने यहां पर इसका एक्सप्लेनेशन दिया और बेसिकली ये बताया कि इजिप्ट का रिसरेक्शन अगर आप देखोगे, क्योंकि इजिप्ट में पिछले कुछ समय पहले काफी ज्यादा सीवियर इकोनॉमिक क्राइसिस देखने को मिल रहा था, लेकिन कहीं ना कहीं उस क्राइसिस को पीछे छोड़ते हुए इजिप्ट अब काफी तेजी से आगे बढ़ रहा है, वो अपनी इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी को अपनाना चाहता है, उसका जो रोल है अफ्रीका के अंदर वो काफी हद तक बढ़ रहा है। और कहीं ना कहीं ये सारी चीजों को देखते हुए यहां पर भारत, अब भारत को भी यही लग रहा होगा कि इजिप्ट का इंपॉर्टेंस बढ़ रहा है तो हमें उसके साथ रिलेशनशिप बढ़ाना चाहिए। और जैसा मैंने बताया पिछले 20 वर्षों में जो रिलेशन है भारत और इजिप्ट का वो काफी उसमें डाउनफॉल आपको देखने को मिलेगा। लेकिन इसके साथ साथ जो इजिप्ट है, जैसा कि मैं आपको बोल रहा था, कई सारे क्राइसिस से गुजर रहा था, एनर्जी हो गया, ट्रेड हो गया, इन्वेस्टमेंट हो गया, बहुत सारी चीजें आपको प्रॉब्लम में देखने को मिल रही थी। लेकिन अब यहां पर आप देखिए तो इजिप्ट काफी तेजी से रिकवर हुआ है। पिछले 3-4 वर्षों में जो उसका रोल है काफी सारी चीजों में, जैसे इंडिपेंडेंट पॉलिसीज हो गई, फॉरेन पॉलिसी हो गया, गल्फ कंट्रीज के साथ, सीरिया, यमन, टर्की, उन सब में इंडिपेंडेंट डिसीजंस यहां पर टर्की ले रहा है। अभी रिसेंटली खबर आई थी कि इराक के साथ उसका रिलेशंस बेहतर हो रहा है, ईरान के साथ उसने अपना डायलॉग जो है उसको स्टार्ट किया है। तो वो सब कुछ से आपको समझ में आएगा कि कहीं ना कहीं भारत इस अपॉर्चुनिटी का फायदा उठाना चाहता है। लेकिन इसके साथ साथ यहां पर मैं आपको यह भी बता दूं कि अभी रिसेंटली जो हमारे डिफेंस मिनिस्टर हैं राजनाथ सिंह जी, वो भी इजिप्ट गए थे। जी हां, सितंबर 19 और 20 को वो इजिप्ट के अंदर थे और वहां पर भी उन्होंने अल-सीसी से मुलाकात किया था। तो बेसिकली मैं आपको इसलिए ये बता रहा हूं क्योंकि जो डिफेंस रिलेशन है इजिप्ट और भारत का, उसमें आपको एक बड़ा उछाल देखने को मिलेगा। इसका कारण क्या है, देखो यहां पर अगर आप देखिए तो एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया गया था भारत और इजिप्ट के बीच में। यहां पर जितने भी सेक्टर्स हैं उसमें कोऑपरेशन बढ़ाया जाए, यहां पर जो डिफेंस इंडस्ट्रीज हैं भारत इजिप्ट के अंदर उसको और कैसे तेजी से बढ़ा सकते हैं, ज्वाइंट एक्सरसाइजेस कैसे और ज्यादा कर सकते हैं दोनों देश, ताकि जो काउंटर इंसर्जेंसी है उन सारी चीजों पर फोकस किया जाए। लेकिन इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो है आपका एचएएल के द्वारा बनाया हुआ एलसीए तेजस। जी हां, जो तेजस फाइटर जेट है वो भारत ने ऑफर किया है इजिप्ट को और लगभग 70 तेजस जो है वो इजिप्ट खरीद सकता है। इसके साथ साथ यहां पर हम एक ज्वाइंट मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज भी इजिप्ट के अंदर खोलेंगे, ऐसा भारत ने ऑफर किया है। साथ ही साथ जो हेलीकॉप्टर है एचएएल के द्वारा वो भी यहां पर इजिप्ट को ऑफर किया जाएगा। तो ये सारी चीजों की वजह से, क्योंकि अगर मान लो इजिप्ट हमसे तेजस खरीदता है तो जो तेजस की डिमांड है ग्लोबली उसमें एक उछाल देखने को मिल सकती है और कहीं ना कहीं ये एक बहुत बड़ा कारण था, आप कह सकते हो, जो कि एक मेन फैक्टर था इस साल के 2023 के सेलिब्रेशन के लिए Republic Day पर। इनफैक्ट इसी साल जुलाई के महीने में जो इजिप्ट के एयरफोर्स चीफ हैं वो भारत आए थे और यहाँ पर जो डिफेंस इक्विपमेंट वगैरह है उसके बारे में यहाँ पर चर्चा हुई थी। इसके पहले अगर आप देखोगे तो अक्टूबर 2021 में एक साल पहले जो है यहाँ पर फर्स्ट एयरफोर्स एक्सरसाइज हुआ था दोनों देश के बीच में, भारत और इजिप्ट के बीच में, और उस समय भारत ने कई सारे अपने जो फाइटर जेट्स वगैरह हैं उसको इजिप्ट भेजा था। अगर हम ट्रेडिंग की बात करें, देखो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज ये है कि हम एक्सटेंडेड नेबर की तरह देख सकते हैं। भारत के लिए इजिप्ट जो है वो एक्सटेंडेड नेबर की तरह काम कर सकता है, कनेक्टिंग लिंक का काम कर सकता है रेस्ट ऑफ अफ्रीका के साथ। और इसके अलावा यहां पर अगर आप देखोगे तो India was Egypt eighth largest trading partner in 2020-21। Actually अगर हमारा ट्रेड की बात करें तो 2012-13 में ट्रेड काफी तेजी से बढ़ रहा था, 5.45 बिलियन डॉलर, लेकिन वहां से फिर डिक्लाइन आने लग गया। 2016-17 में 3.2 बिलियन डॉलर हो गया, लेकिन वापस से इसमें उछाल देखने को मिला है और 2020-21 में 4 बिलियन डॉलर से भी ज्यादा का ट्रेड हुआ है। तो कहीं ना कहीं यहां पर एक इनविटेशन काफी कुछ बताता है जियोपॉलिटिक्स के अंदर। एंड आई होप कि इस वीडियो के माध्यम से आपको ये सब कुछ समझ में आ गया होगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्योंकि हम अफ्रीका की बात कर रहे हैं, जैसा कि आपको पता होगा जो इक्वेटर है, जो tropic of Cancer, equator, Capricorn, ये सब होता है, तो इक्वेटर जो है, जो लाइन पास होती है अफ्रीका से, वो एक रिवर को दो बार क्रॉस करती है। मतलब कौन सा ऐसा रिवर है अफ्रीका के अंदर जो कि दो बार इक्वेटर से जो है वो क्रॉस होता है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया UPSC की तैयारी कर सकते हैं by using the code Ankit live, ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिले। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
Study I Q I S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।